Dear students, welcome to my YouTube channel. आज हम Smile Program के अंतर्गत आने वाली एक Worksheet का अध्ययन करेंगे। डियर students, आज की ये Worksheet class 12 के सब्जेक्ट इंग्लिश की है और ये 26 July 2021 को आई हुई है और लेसन है आपका lost Spring, यानी Flamingo बुक class 12 की जो इंग्लिश बुक है Flamingo, उसके चैप्टर 2 lost Spring और इसका टॉपिक है कॉम्प्रिहेंशन, यानी ये संपूर्ण चैप्टर पर आधारित एक Multiple Choice Questions की Worksheet है। यहाँ पर लिखा हुआ है, देखें आप, Multiple Choice Question. Question first, what does the author analyse in the story, यानी इस कहानी में, यानी lost Spring कहानी में जो ऑथर एनिस जंग है वो किसका एनालिसिस यानी विश्लेषण करती है। ए रिच पीपल यानी अमीर लोगों का, बी गार्बेज यानी कचरे का, C poor children and their exploitation यानी गरीब बच्चों और उनके शोषण का, एंड हर वर्क या अपने कार्य का। तो डियर students, lost Spring में जो अनीस जंग है वो poor children and their exploitations का एनालाइज करती है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पर सी। फिर आपका क्वेश्चन नंबर है 2, व्हाट फोर्सेज, वो कौन से दबाव या बल यानी मजबूरियां हैं द चिल्ड्रन बच्चों पर टू लिव कि वो रहते हैं ए लाइफ ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, एक शोषित जीवन, यानी बच्चों को एक शोषित जीवन पर रहने को मजबूर किया जाता है, तो वो कौन कौन सी मजबूरियां हैं। ग्रीड लालच, बी एक्सट्रीम पॉवर्टी यानी अत्यधिक गरीबी, पियर्स एंड डी पेरेंट्स। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा बी एक्सट्रीम पॉवर्टी यानी अत्यधिक गरीबी। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का आंसर है बी। फिर है question number 3, according to the author यानी लेखक के अनुसार यानी अनीस जंग के अनुसार what was garbage for the parents, यानी गार्बेज है वो पेरेंट्स के लिए क्या है। तो ऑप्शन है मीन्स ऑफ एंटरटेनमेंट यानी मनोरंजन का साधन, फिर है आपका मीन्स ऑफ जॉय यानी आनंद का साधन, मीन्स ऑफ सोरो यानी दुख का साधन, एंड मीन्स ऑफ सर्वाइवल यानी जीवन या जीविका का साधन। तो यहाँ पर गार्बेज उन पेरेंट्स के लिए क्या है, मीन्स ऑफ सर्वाइवल यानी ऑप्शन डी। जबकि बच्चों के लिए है रैप्ड इन वंडर्स यानी कोई आश्चर्य में लिपटी हुई वस्तु, जबकि पेरेंट्स के लिए है मीन्स ऑफ सर्वाइवल। नेक्स्ट आपका है number 4, what is the meaning of Saheb Alam. Saheb Alam का क्या अर्थ है, यानी साहेब आलम साहेब का पूरा नाम है और उसका अर्थ क्या है। A owner, B rich man, owner का मतलब मालिक, रिच मैन यानी अमीर व्यक्ति, पुअर मैन गरीब व्यक्ति, लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड का स्वामी। तो यहाँ पर साहिब आलम का तात्पर्य होता है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स। तो यहाँ पर भी ऑप्शन होगा आपका डी।
Next question number five, why is authors calling garbage as gold in the story? यानी इस स्टोरी में ऑथर अनीस जंग है वो गार्बेज को गोल्ड क्यों कहती है, यानी गार्बेज को गोल्ड क्यों कहा? तो answer because of jewel in it, यानी गार्बेज में ज्वेल होती है यानी आभूषण होते हैं। Because of gems in it यानी उसमें कुछ जेम्स होते हैं। Because of encashment value यानी जो भी कचरे में मिलता है उससे वो बेचकर उसके रुपए यानी उसकी एनकैशमेंट वैल्यू होती है उससे वो रुपए प्राप्त कर सकते हैं। Because of gold in it या उसमें गोल्ड होता है। तो डियर students, कचरे में ऐसा कोई भी ज्वेल या जेम्स या गोल्ड जैसा नहीं होता है, लेकिन ऐसी वस्तु होती है जिनके बदले उन बच्चों को रुपए मिलते हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा because of encashment value यानी रुपए में बदलने वाला है उसकी मूल्य या वैल्यू। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा आपका C. Question number six, what does the title lost spring symbolise? यानी यहाँ पर जो चैप्टर है lost spring वो किसको प्रतीक सिंबलाइज कर रहा है, किसका प्रतीक है? तो यहाँ पर किसका प्रतीक है? Lost spring, lost blooming childhood यानी जो बचपन है जो ब्लूम हो रहा है, खिल रहा है, उसका खोना, ऑटम सीजन या पतझड़ के मौसम को, लॉस्ट मनी यानी खोए हुए धन को, या लॉस्ट एज या खोई हुई उम्र को। तो यहाँ पर lost spring, Spring यानी बसंत ऋतु, और बसंत ऋतु बच्चे का बसंत कब होता है, उसका बचपन जो कि खो रहा है। तो यहाँ पर लॉस्ट ब्लूमिंग चाइल्डहुड ये इसका ऑप्शन है। तो क्वेश्चन सिक्स का option A right answer. Next question number seven, who are responsible, कौन जिम्मेदार है या उत्तरदायी है फॉर द पुअर कंडीशन, खराब स्थिति के लिए of bangle makers, bangle makers की इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में, यानी फिरोजाबाद के बैंगल मेकर चूड़ियां बनाने वालों की खराब स्थिति के लिए कौन जिम्मेदार है? पेरेंट्स जिम्मेदार है, सोसाइटी है, ब्यूरोक्रेट्स है या ऑल ऑफ दिस। तो यहाँ पर पेरेंट्स जिम्मेदार नहीं हो सकते, समाज उन्हीं का एक हिस्सा है, यानी सभी समाज के लोग इसी बैंगल मेकिंग में लगे हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में चैप्टर में बताया गया है middle man, politician, bureaucrats, policeman, तो उनमें से एक ऑप्शन आया हुआ है ब्यूरोक्रेट्स। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन होगा सी, यानी ब्यूरोक्रेट्स है वो रेस्पॉन्सिबल है poor condition of bangle makers in the Firozabad. Next आपका question number eight, what are the hazard of working in the glass bangle industry, यानी what are the hazard, hazard का मतलब होता है खतरे, हैजार्ड का मतलब होता है खतरे, ऑफ वर्किंग काम करते हुए in the glass bangle industry यानी कांच के चूड़ियों के उद्योग में काम करते हुए क्या खतरे हैं। तो पुअर हेल्थ यानी खराब स्वास्थ्य, इम्पेयर्ड विजन यानी आंखों की नज़र कम हो जाना, इम्पेयर्ड का मतलब होता है अपंग यानी विजन में दृष्टिबाधित, मिजरेबल लाइफ यानी दयनीय स्थिति, और ऑल ऑफ दीज या सब कुछ। तो बैंगल इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों का स्वास्थ्य खराब होता है क्योंकि और उनकी आंखें कमज़ोर हो जाती है क्योंकि वे डिंजी सेल यानी एक अंधकारमय कक्ष में काम करते हैं जहाँ पर without light and without air यानी बिना हवा और प्रकाश के, और उनकी स्थिति जीवन भी है वो कैसा होता है, मिजरेबल, दयनीय होता है। तो यहाँ पर all of these right answer है। तो क्वेश्चन एट का आंसर होगा डी, जो कि इसका राइट आंसर होगा। Next question number nine, how is Mukesh attitude यानी मुकेश का जो दृष्टिकोण है डिफरेंट, क्यों भिन्न या अलग है from that of his family, अपने परिवार के। यानी मुकेश का एटीट्यूड दैट ऑफ यानी परिवार के, हिज फैमिलीज के, उसके परिवार के एटीट्यूड से क्यों डिफरेंट है। तो क्यों डिफरेंट है? बीइंग ए कावर्ड यानी एक डरपोक कायर बनने के कारण, बीइंग ए फाइटर एक योद्धा या लड़ाकू बनने के कारण, बीइंग डेयरिंग यानी साहस दिखाने के कारण, फर्म दृढ़ एंड क्लियर स्पष्टता के कारण, या नॉट क्लियर या स्पष्ट नहीं है। तो यहाँ पर मुकेश की फैमिली है वो बैंगल मेकिंग में लगी हुई है, जबकि मुकेश ये कह रहा है कि मैं एक मोटर मैकेनिक बनूंगा, यानी उसने अपने परिवार के ट्रेडिशन से अलग साहस दिखाया है और दृढ़ विश्वास रखा है कि वो यही बनेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा being daring, firm and clear. तो क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन है आपका सी। नेक्स्ट आपका ten, what is Mukesh dream यानी मुकेश का सपना क्या है? टू बी ए डॉक्टर, एक डॉक्टर बनना, टू बी ए रग यानी एक दुष्ट बनना, टू बी ए मर्चेंट एक व्यापारी बनना, to be a motor mechanic या एक मोटर मैकेनिक बनना। तो मुकेश का ड्रीम है to be a motor mechanic यानी राइट आंसर है इसका डी। तो डियर students, इस प्रकार हमने Smile Worksheet के अंतर्गत 26 जुलाई को आई हुई एक Worksheet का अध्ययन किया जो कि class 12 की है। तो डियर students, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं और इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना नहीं भूलें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। Thank you.